Hello दोस्तों, स्वागत है आपका Krishi Kranti के इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में B V S C and A H course में कैसे आप एडमिशन ले सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एडमिशन केवल नीट यूजी के स्कोर के बेसिस पे ही आप यहां पे ले सकते हैं। अगर आपने नीट दो हज़ार इक्कीस की परीक्षा दी थी तो आप यहां पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दी गई है B V S C and A H course के लिए। साढ़े पाँच साल का आपका कोर्स है। इसके बाद मिनिमम एलिजिबिलिटी बताई गई है कि ट्वेल्थ में एटलीस्ट आप बॉटनी या फिर जियोलॉजी पढ़ रखी हो, फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ रखी हो और इंग्लिश पढ़ रखी हो। ठीक है, मिनिमम एज लिमिट यहाँ पे सेवनटीन ईयर्स बताई गई है और maximum age limit twenty five years बताई गई है। और cutoff डेट आपकी thirty first December twenty twenty one, यानी इस दिन को आप पच्चीस साल से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। मैक्सिमम सीट्स यहाँ पे सिक्सटी हैं, जिसमें फिफ्टीन परसेंट सीट्स आपकी वी सी आई counselling से फिल होंगी, जो कि नौ सीटें हैं वी सी आई counselling के लिए। बात करें तो faculty of veterinary and animal sciences Rajiv Gandhi south campus Barkachha में सिचुएटेड है, जो कि मिर्ज़ापुर में कैंपस है। आगे यहाँ पे हम बात करें आपकी फ़ीस कितनी लगने वाली है, तो fifty six thousand eighty nine rupees per year, यानी एक साल में आपका छप्पन हज़ार नवासी रुपये लगने वाला। इसके बाद यहाँ पे अपर एज में रिलैक्सेशन भी है फाइव इयर्स का for S C S T and physically challenge candidates and three years for O B C candidates. इसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि नीट ट्वेंटी ट्वेंटी वन के स्कोर के बेसिस पे ही आपका यहाँ पे एडमिशन होने वाला है। आगे यहाँ पे हम बात करें एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस कितनी है, तो बी वी एस सी के लिए एस सी एस टी और फिजिकली चैलेंज स्टूडेंट्स के लिए फोर फिफ्टी रुपीज़ है और इसके अलावा जनरल ओ बी सी सभी कैंडिडेट्स के लिए नाइन हंड्रेड रुपीज़ फॉर्म की फ़ीस रखी गई है। आगे हम बात करें इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की आपकी लास्ट डेट है सिक्स्थ ऑफ फरवरी, छः फरवरी आपकी लास्ट डेट है। और online correction online application form में आप सात से ग्यारह फरवरी के बीच में कर सकते हैं। तो छः फरवरी तक आपको यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर देना है। रिज़ल्ट आपका पब्लिश किया जा सकता है थर्ड वीक ऑफ फरवरी में। तो जितने भी स्टूडेंट्स को काउंसलिंग का कॉल लेटर जाएगा उनके लॉगिन पे, तो उसके बाद वो काउंसलिंग अटेंड कर सकते हैं ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन मोड में। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम आपसे कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगे जाएंगे। जब आपको काउंसलिंग का कॉल लेटर जाएगा उसके बाद ही आपको ये डॉक्यूमेंट्स या तो ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन मोड में जिस भी तरह आप काउंसलिंग अटेंड कर रहे हो सबमिट करने होंगे। B V S C and A H में अप्लाई करने के लिए आपको वेबसाइट यूज़ करना है B H U online dot in. फिर उसके बाद यहाँ पे क्लिक here to apply पे क्लिक कर देंगे। Then उसके बाद यहाँ पे रजिस्टर योरसेल्फ करके अपना रजिस्ट्रेशन पहले कंप्लीट कर लेना है। Then उसके बाद जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो साइन इन करके अपना एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट कर लेना है। इस तरह से आप अपने नीट यूजी के स्कोर के बेसिस पे B V S C and A H में एडमिशन ले सकते हैं बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के अंदर। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ B H U B V S C का ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा।
इसके बाद जितने भी इंपॉर्टेंट bvsc के एडमिशन नोटिस आएंगे वो आपको इसी चैनल पे मिलने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें जिससे कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। मिलता हूँ मैं आपको किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें Krishi Kranti यूट्यूब चैनल। सचित आनंद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।